पाकिस्तान की टीम टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 से शुक्रवार को बाहर हो गई। वहीं पहली बार टूर्नामेंट खेलने उतरी सह मेजबान अमेरिका ने इतिहास रचते हुए सुपर एट के लिए क्वालीफाई कर लिया है। बाबर आजम की टीम ने शर्मनाक प्रदर्शन पर पाकिस्तान क्रिकेटर्स का गुस्सा फूट पड़ा है। उन्होंने सोशल मीडिया के जरिए अपनी भड़ास निकाली। अमेरिका और आयरलैंड के बीच फ्लोरिडा में खेला जाने वाला मुकाबला बारिश की भेंट चढ़ गया। अमेरिका को मैच रद्द होने से जहां फायदा हुआ और ग्रुप ए से भारत के बाद वो सुपर आठ में जगह बनाने वाली दूसरी टीम बन गई। वहीं इसका सबसे ज्यादा प्रभाव 2009 की चैंपियन टीम पाकिस्तान पर पड़ा, जिसका सफर ग्रुप चरण में ही थम गया। पाकिस्तान के लिए ये काफी निराशाजनक है, क्योंकि टीम 2022 की उपविजेता रही थी। इतना ही नहीं, उनके नाम पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप से सबसे ज्यादा बार सेमीफाइनल में पहुंचने का रिकॉर्ड भी दर्ज है। पाकिस्तान के निराशाजनक प्रदर्शन पर पूर्व खिलाड़ियों ने बाबर आजम की टीम को फटकार लगाई है। दरअसल पाकिस्तान की टीम को दोहरा झटका लगा है। पहले तो वो सुपर एट की दौड़ से बाहर हो गई। इसके अलावा दो साल बाद यानी भारत और श्रीलंका की मेजबानी में होने वाले टी ट्वेंटी विश्व कप 2026 के लिए उनका डायरेक्ट क्वालीफाई करना मुश्किल हो गया है। उन्हें इस टूर्नामेंट का हिस्सा बनने के लिए क्वालीफायर्स मैच जीतने होंगे।